तो अज हमारी वीडियो का थार्ड डे है तो आज हम सीकhएं कुर्ती कटिंग करना तो हमने फिस्ट लाइन खेच ली है यह कपड़े को सीधा करने के लिए यह वारी लाइन खेचते हैं और उसके बाद यह हम बेसिक मेजरमेंट पर आपको हम कुर्ती काटना सिखाएंगे यह हर measurement पे चलेगा पतले नाप पर मोटे नाप पर कैसा भी नाप सब पर यही measurement चलेगा उपर से यह हमने second line जो हमने खेची है six inch पर और यह हमारी chest की line होगी और यह हमारी तीसरी line साड़े चौदा इंच पर होगी यह हमारी कमर की land है और उसके बाद यह वाली line हमारी साड़े बीस इंच पर यह हमारा hip है यहाँ पर और उसके बाद हम अपनी line के according इसकी line खेच सकते हैं जितनी भी चाहिए इसकी हमारी 40 line तो हम 40 पर एक mark लगा लेंगे निशान लगा लेंगे तो सबसे काम जो होता है कुड़्ती काटने में 13 तो basic measurement में 13 होता है शाड़े छे सवा छे पौने साथ तो लगबग यह हमने इसका तीरह लिया है पौने साथ इंच पर इसकी चेस 36 and half है साड़े 36 इंच है तो 36 का एक 14 हिस्सा होता है सवनो नौ नौ इंच दो सूत पर से एक निशान लगा लेंगे मैं यह निशान लगा यह तोल्ए हमारी कमर का नप इंश्री बट्रीच वरनिशन लगा लिए और हमारी हेव थाड़े छथी तो छथी सेinter तो आप सबसे पहले एक स्टेट लाइन हम यह खेचेंगे जो हमने यह पौने साथ इंच का निशान लिया था तो एक सीधी लाइन खेच लेंगे और उसके बाद हम यह चेस्ट पर एक हमारे पार जैसे कि यह शेपटी होती है हमने सबसे पहले फमीडियो में आपको बताया था कि शेपटी का यूज किसे करते हैं तो यह देखिए थ induce उन्हों सबस्क्राद में यह जीते लिए सीधी से निशान लगा लिया यूरि य। आपक की बगाली यहाट को थोड़ा पर आफंगे हैं और नीचे जादा करव नहीं करना है जैसे कि हमने किया है कई लोग बहुत जादा करव कर देते हैं जैसे कि यह वारी लाइन पर हमने बिल्कुल माइनर करव करना है यहां पर और उसके बाद जैसे कि हमारे हिप जितने होते हैं उससे हम एक डेड़ इंच एक्ष्ट्रा करके एक निशान लगा लें जैसे कि हमारे हिप तो साड़ी छत्स थेigor लगा लेंगे दस लगबाग अगर किसी को स्टेट कुड़ती चाहिए तो छती सिंज्य जैसे कि हप हैं तो नीचे भी छ buttess पर ही निशान लेगा यानि कि यह देखे एक निशान हम ऐसे करके लगा लेंगे तो हमने यह पहले से एक निशान लगा लिए यह जैसे कि आप देख पार हो यह यह देखिए जैसे कि मैं मार्जन का निशान ले रहे हैं कई बार कुड़ती ड्हीली टाइट वगरा हो जाती है तो उसके लिए हमें थोड़ा margin रखना पड़ता है डेड़ से 2 इंच का margin रखना तो गाइस देखिए ये मैडम जो cutting कर रही है cutting हमेशा जो कैंची की nox से करनी चाहिए उससे क्या होता है कपड़ा इकसार कटता है finishing से कटता है और आम राम से कैंची चलानी चाहिए ना कि स्पीड से आर्मोल पर हमेशा दिहान से कैंची चलाएं ताकि आर्मोल बड़ा न हो जाए आपका आर्मोल बड़ा हो जाएगा तो आपकी fitting अच्छी नहीं आ पाएगी जैसे कि आप देख पा रहे हो तो हम इसको जैसे कि हमारे shorter का निशान यहां था तो हम यहां से आदा ही नीचे उताड़ लेंगे कैंची को यह देखिए तो हमने यह front हमने cut कर लिया था और हमने यह back अपनी बिच्छा लिये तो हमने यह front का आर्मोल काटा था तो इससे हम आदा पनी थोड़ा सा एक्स्टा रखेंगे यह वाला और यह जो हमारे चेस्ट का निशान है चेश के निशान से एक इंच पहले हम इसको equal कर लेंगे यहां से बराबर कर लेंगे जैसे कि मैं आपको काट के दिखाएंगे भी आपको तो हमने यह back वाला जो पार्ट है जैसे कि हमने यह front का पार्ट आदा ही और तो दोस्तों देखो यह हम एक साङड यह से रही हम ऐसे नाखुन के दरिये हम ऐसे निशान लगा लीवें के यह सकते हैं कि दोस्तों ये लेखो हमने ऊपर मौडने का मार्जन रख लिया है बाजू के अंदर और हमारे बाजू कि लैनती 12 इंश आदा हम नहीं शौशा आयँ अश्य यहें दिखाए है कि कर तो यह वाली लाइन ले लिए है आट आट इंच पे हमारा मुड़ा जो है आट इंच का आर मोल है इसमें और यह इस तरीके से हमने एक राउंड ले लिया है और इसको हलक अलगा सा यहां से कम से कम तीन इंच के बाद हमें राउंड लेना शुरू करना है अगर आप ऐसे करके सीधा है और उसके बाद ही हमने एक सीधी लाइन खेश लिए है तो मैं हम यह कटिंग करके दिखाया है और हमने एक डेड़ से दो इंच का यह मार्जन ले लेना है ताकि कभी हमारी लूज टाइट करने लगे तो उसमें हमारे यह काम आ सके तो एलो गाइस तो दोस्तों यह हमने यहां से हमने बाजू काट लिए है अब इसको हम फ्रेंट की साइट से इतना हलका हलका आदा आदा इंच ट्रिम कर लेंगे देखिए मैं जैसे करके दिखाए यह जैसे कि मैं निशान लगा रही है इस तरीके सा आपने में निशान कर सकें आदा आदा इंच और यहां पर लाकर आपको इसको मिला देना है यह हम आर्मोल इसलिए मुड़ा इसलिए उतारता है क्योंकि फ्रेंट की साइड से जो रिंकल पढ़ता है बाजू के अंदर इससे नहीं पढ़ता है और फिटिंग बहुत अच्छी आती है तो आप कुर्ती कट चुकी हमारे कुड़ी बाजू con City सब कट चुकी है तो हमारे वीडियो में बनरे लेने खन्यवाद अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें और इस वीडियो को जाद जाद अपने दोस्तों फ्रेंड फैमिली में शेयर करें अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आ रहे हैं तो आप हमारे चैनल पर बने रहें और ऐसी वीडियो आपको हमारे चैनल पर हैवरी डे मिलती रहेंगी धन्यवाद